यूपी बोर्ड से जुड़ी दो बड़ी अपडेट आ रही है। वीडियो को स्टार्टिंग से एंड तक देखिएगा। चलिए आपको बताते हैं वो दो बड़ी अपडेट क्या है। सबसे सबसे पहले मैं आप सभी को थैंक यू बोलना चाहता हूं। आप सभी के सपोर्ट और प्यार से हमारे चैनल पर अब उन्नीस हज़ार से ज़्यादा सब्सक्राइबर हो चुके हैं, तो तहे दिल से धन्यवाद। चलिए हम जानते हैं यूपी बोर्ड से वो अपडेट क्या आ रही है, आपको जानना चाहिए अगर आप यूपी बोर्ड के दसवीं या बारहवीं वाले छात्र हैं या आप इस बार एग्ज़ाम देने वाले हैं तो। चलिए शुरू करते हैं। यूपी बोर्ड 2000 यूपी पर यूपी बोर्ड परीक्षा 2023 UPMSP कक्षा दसवीं और बारहवीं की डेट शीट कब होगी जारी जारी जानिए कैसे करेंगे डाउनलोड। जी हाँ, इस न्यूज़ में मैं आपको यही बताने वाला हूँ पहले अपडेट के बारे में कि जो यूपी बोर्ड का डेट शीट है यानी टाइम टेबल, वो अभी यूपी बोर्ड के आधिकारिक वेबसाइट पर अपडेट या अपलोड नहीं किया गया है। ऐसे में छात्रों को बेहद बेसब्री से इंतजार है कि उनका एग्ज़ाम कब होगा और इसके लिए वो बेहद चिंताजनक में बने हुए हैं। तो चलिए वीडियो में मैं आपको बता देता हूँ। तो आपको बताना चाहता हूँ, पिछले रुझानों और मीडिया अपडेट के अनुसार उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा परिषद UPMSP मार्च से मई, ध्यान रखिए UPMSP मार्च से मई के बीच कक्षा दसवीं और बारहवीं के यूपी बोर्ड की परीक्षा 2023 आयोजित कर सकता है। ऐसा अभी मीडिया अपडेट के रुझानों के अनुसार ऐसा लग रहा है। हालांकि एक आधिकारिक यूपी बोर्ड परीक्षा तिथि पत्र 2023 अभी तक प्रतीक्षित है, मतलब अभी तक आधिकारिक वेबसाइट पर अभी इनका कोई ऑफिशियल अपडेट डेट शीट से रिलेटेड नहीं आया है। एक एक बार यूपी बोर्ड परीक्षा तिथि 2023 जारी होने के बाद उम्मीदवार आधिकारिक website U P M S P dot education dot in पर से पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, एक बार आधिकारिक वेबसाइट पर अगर उनके द्वारा ऑफिशियल अपडेट आता है तो आप डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड करने का जो प्रोसेस है वो आपको जानना चाहिए, अगर आपको नहीं पता तो चलिए मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले आपको UPMSP की आधिकारिक website U P M S P dot E D U dot in पर जाना है। उसके बाद दूसरे चरण में मुख्य पृष्ठ पर नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे, महत्वपूर्ण सूचना वाले सेक्शन में जाना है। उसके बाद तीसरे चरण में आपको ये ये आपको वहाँ पे सर्च या ढूंढना है, देखना है ध्यान से, वहाँ पे आपको दिखेगा UPMSP class tenth and twelfth time table 2023। ये आपको जहाँ भी दिखे उस पर आपको क्लिक कर देना है। चौथे चरण में यूपी बोर्ड का टाइम टेबल 2023 पीडीएफ स्क्रीन पर आपके प्रदर्शित हो जाएगा। मतलब जैसे ही उस लिंक पर आप क्लिक करेंगे आपका जो पीडीएफ है वो खुल जाएगा। उसके बाद आपको उससे उसके साइड में एक थ्री बार का कॉर्नर दिखेगा, थ्री बार दिखेगा, उस पर क्लिक करके आपको वो पीडीएफ डाउनलोड कर लेना है और डाउनलोड करके पीडीएफ सहेजे पर क्लिक करना है, आपके पीडीएफ डाउनलोड हो जाएगा आपके फ़ोन में। तो ये था प्रोसेस।
दूसरी जो बड़ी अपडेट आ रही है वो आपको जानना चाहिए। चलिए दूसरी अपडेट की तरफ चलते हैं। यूपी बोर्ड परीक्षा में अब नहीं कर पाएंगे नकल, बोर्ड ने नियमों में किए ये बड़े बदलाव। ये बहुत बड़ी बदलाव हुए हैं, इस बार हुई है, पहले ऐसा नहीं था। वो अपडेट क्या बदलाव हुए हैं चलिए आपको मैं बता देता हूँ। यूपी बोर्ड अगले बोर्ड यूपी बोर्ड ने अगले साल होने वाली परीक्षाओं के लिए उत्तर पुस्तिकाओं में कुछ बदलाव करने का फैसला लिया है। रिपोर्ट के अनुसार साल 2023 में 10वीं और 12वीं की परीक्षा देने वाले छात्रों को 12 कोड और मोनोग्राम वाली उत्तर पुस्तिकाएं दी जाएंगी। ध्यान दीजिए, आपकी जो इस बार आपकी जो उत्तर पुस्तिकाएं हैं जिसमें आपको लिखना है आंसर शीट, उसके फ्रंट पेज पे जो डिटेलिंग होती है उसके ही बगल में एक 12 कोड दिया रहेगा और मोनोग्राम वाली उत्तर पुस्तिका दी जाएंगी। इसमें क्या होने वाला है, नकल की कोई भी गुंजाइश अब नहीं होगी। इससे क्या होगा आगे आपको जानना चाहिए। यूपी बोर्ड ने अगले साल यूपी बोर्ड ने अगले ही साल होने वाली परीक्षाओं के लिए उत्तर पुस्तिकाओं में कुछ बदलाव करने का फैसला लिया है। रिपोर्ट के अनुसार साल 2023 में 10वीं और 12वीं की छात्रा परीक्षा देने वाले छात्रों को बारह कोड बारह कोड मोनोग्राम वाली उत्तर पुस्तिकाएं दी जाएंगी। नकल करने वालों पर कसेंगे शिकंजा। जी हाँ, मैंने पहले ही बताया था, ये इसीलिए किया जा रहा है ताकि नकल को रोका जा सके। यूपी बोर्ड बोर्ड बारह कोड का इस्तेमाल करते हुए कुछ उत्तर पुस्तिकाओं की औचक जांच भी करेगा, जिससे नकल करने वाले और शिकंजा कसा जा सके। अधिकारियों ने बताया है कि 10वीं और 12वीं के परीक्षार्थियों के लिए बोर्ड ने सरकारी प्रेस को 3 करोड़ से ज़्यादा की उत्तर पुस्तिका छापने की आदेश दिया है। इन उत्तर पुस्तिकाओं को जनवरी 2023 के अंत में बोर्ड परीक्षा के लिए सभी जिलों में भेजा जाएगा। जी हाँ, तो ये अपडेट आ रही थी। पहला ये कि आपके डेट शीट कब तक जारी होंगे, तो आपको जानना चाहिए, जल्द ही जारी होगा। लेकिन मीडिया मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक माने तो आपकी जो डेट शीट है वो मान के चलिए आपके एग्ज़ाम होने वाले हैं मार्च से मई के बीच में, ठीक है। ये मीडिया अपडेट के अनुसार है, अभी कोई ऑफिशियल अपडेट नहीं आया है। ऑफिशियल अपडेट के लिए आपको निरंतर ऑफिशियल वेबसाइट पर चेक करते रहना है। दूसरी अपडेट ये आ रही है कि यूपी बोर्ड में इस बार कॉपियों को लेकर कुछ बदलाव किए गए हैं, जैसे कि आपकी कॉपियों के फ्रंट पेज का जो डिटेलिंग होता है उस पर मोनोग्राम और 12 कोड का इस बार एडिशन किया गया है, उसमें आया हुआ है। आपको इस बार ऐसा ही कॉपी देखने को मिलेगा। इससे नकल करने की जो गुंजाइश है वो बिल्कुल ही ख़त्म हो गई है। आपको आशा करता हूँ ये अपडेट जानकर अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिए और थोड़ा कमेंट कर दीजिए, और हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करिए जिसको ये वीडियो चाहिए यूपी बोर्ड से रिलेटेड अपडेट। और आपको बताना चाहता हूँ कि आप एक मेरा दूसरा वीडियो आ रहा है जिसमें मैं आपको बताने वाला हूँ कि आपकी एग्ज़ाम में प्रिपरेशन करते टाइम कुछ ऐसे महत्वपूर्ण टिप्स जो आपको जानना चाहिए, उससे आपको 100% हेल्प होने वाला है। Thanks for watching, मिलते हैं एक नए वीडियो में।